नमस्कार दोस्तों, welcome to our YouTube channel simple short smart. आज हम लोग इस वीडियो में एक्सेल में VlooKUp फार्मूला कैसे लगाना है उसी के बारे में डिटेल देखने वाला है। तो चलिए वीडियो पे चलते। नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में एक्सेल में VlooKUp कैसे लगाना है उसी के बारे में देखने वाला है। इस वीडियो को बिना स्किप किए आखिरी तक देखिए ताकि VlooKUp Excel में कैसे लगाना है उसी के बारे में आपको बढ़िया से समझ में आ जाएगा। VlooKUp का मतलब ये है, हम लोग के पास एक शीट में कुछ पर्टिकुलर डिटेल्स है और दूसरा शीट में कुछ पर्टिकुलर डिटेल्स है। इन दोनों शीट को कॉमनली जो चीज़ जो लिंक करता है उसको हम लोग ने VlooKUp फार्मूला लगा के कुछ डिटेल्स को हम लोग ने दूसरा शीट से इस शीट में लेके आएंगे। यही है VlooKUp का मतलब। अभी मैंने आपको VlooKUp कैसे लगाना है, कैसे कंपेयर करना है और कैसे इसको यूज़ करना है इस फार्मूला को, इसके बारे में आपको मैं बढ़िया से समझा दूंगा। अभी हम लोग एक्सेल की तरफ चलेंगे। अभी मेरे पास अगर देखेंगे, मेरे पास दो एक्सेल शीट्स है। ये वाला एक एक्सेल शीट है और ये वाला एक एक्सेल शीट है। इन दोनों एक्सेल शीट में एक चीज़ कॉमनली रहेगा। इन कॉमन चीज़ में हम लोग दूसरा डिटेल्स को दूसरा शीट से हम लोग यहाँ पे लेके आ सकते हैं। तो इसी के लिए हम लोग VlooKUp का फॉर्मूला यूज़ करने वाला है। सो VlooKUp लगाने के लिए आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा और आपको ये चीज़ देखना पड़ेगा इस शीट में और उस शीट में क्या चीज़ कॉमन है। तो मेरे पास अभी नाम, नाम यहाँ भी है और इस शीट में भी नाम यहाँ पे लिखा है, नेम करके लिखा है। तो ए बी सी डी करके यहाँ पे लिखा है और यहाँ भी ए बी सी डी करके लिखा है। अभी हमको क्या करना पड़ेगा, इन शीट में मतलब दूसरा शीट में सिटी करके एक कॉलम है। इस सिटी के अंदर चेन्नई, बैंगलोर, कोवई करके एक एक करके लिखा है। अभी हम लोग क्या करेंगे, अगर मान लीजिए इस शीट में उस सिटी को लेके आना है तो हम लोग नॉर्मली क्या करते हैं, इसको जो नाम का नाम जो लिखा है उसको कॉपी करते हैं और दूसरा शीट में जाके उसको फाइंड करते हैं। जैसे ही फाइंड करेंगे, ये जहाँ भी है वहाँ पे आपको फाइंड हो जाएगा, पर हमको यहाँ पे दिखना है इसको। सो ये यहाँ पे दिख गया है। जैसे ही फाइंड नेक्स्ट क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो जाएगा। जैसे इसमें बहुत सारा ये है, इसलिए यहाँ पे आपको सभी जगह पे ये का ऑप्शन दिख रहा है। तो नाम के अंदर जो ये है उसको फाइंड करना है तो इसको हाईलाइट करके वहाँ पे फाइंड कर सकते हैं, पर नाम के अंदर भी एक ये है इसलिए वहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है।
अभी यहाँ पे डिस्प्ले आ गया है, मतलब ये जो है उसका एज 21 है और वो जो है चेन्नई में रहता है। ये चेन्नई को अभी हम लोग क्या करेंगे, फाइंड तो कर दिया है, इसको कॉपी करके वहाँ पे पेस्ट करेंगे। ये बहुत ही लंबा प्रोसेस है, मतलब यहाँ पे जो ये है उसको वहाँ पे फाइंड करके उसके जगह उसके हिसाब से सिटी में क्या है उसको हम लोग ने कॉपी करके फिर यहाँ पे पेस्ट किया है। ये बहुत ही लंबा प्रोसेस है, इसको हम लोग फॉर्मूला लगा के कैसे इमीडिएटली और क्विकली कर सकते हैं उसी के बारे में अभी हम लोग देखने वाले हैं। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जो कॉपी करके पेस्ट किया उसको हटा देंगे। अभी यहाँ पे नाम है, वहाँ भी नाम है, एज यहाँ भी है, उस शीट में भी एज है, पर इस शीट में सिटी नहीं है और उस शीट में सिटी जो है लिखा है। तो अभी हम लोग क्या करेंगे, नाम को रेफरेंस लेके, नाम को रेफरेंस लेके यहाँ पे हम लोग VlooKUp फार्मूला लगा के वहाँ पे नाम के हिसाब से जो सिटी है उसको यहाँ पे लेके आएंगे। यही VlooKUp का बहुत ही बढ़िया प्रोसेस एंड बहुत ही बढ़िया फार्मूला हम लोग यूज़ कर सकते हैं। सो VlooKUp अभी लगाने के लिए इज इक्वल टू लगाइए और VlooKUp टाइप करेंगे तो यहाँ पे वहाँ पे उसका फार्मूला आ गया है। इसको आप क्लिक भी कर सकते हैं, नहीं तो टैब का ऑप्शन क्लिक कर सकते हैं। टैब का ऑप्शन जैसे हम लोग क्लिक करेंगे वो फार्मूला यहाँ पे अप्लीकेबल हो गया। अभी हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जो कॉमनली जो पॉइंट है, मतलब ये जो है वो नाम है, मतलब ये के हिसाब से जो सिटी वहाँ पे है उसको हम लोग यहाँ पे लेके आना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे ये को क्लिक कर दिया और कमा क्लिक करना पड़ेगा और जिस शीट से हम लोग को वो डिटेल्स लेके आना है उस शीट में अभी हम लोग को जाना पड़ेगा। जैसे हम लोग बुक, अ, शीट 2 पे अगर जाएंगे, यहाँ पे नाम है, ठीक है, तो जिसको हम लोग कंपेयर करके डिटेल्स लेके आ रहे हैं वो पहला कॉलम में रहेगा, मतलब जो सेलेक्ट हम लोग करेंगे वो पहला वाला टाइप में रहेगा। हम लोग को यहाँ पे सेलेक्ट नहीं करना है, अगर न-, करेंगे तो वो कंपेयर करके डिटेल्स को लेके नहीं आएगा। तो इसीलिए वहाँ पे हम लोग ने ये कॉलम, मतलब ये का नाम के हिसाब से हम लोग को सर्च करना है, तो यहाँ भी ये को फर्स्ट कॉलम में हम लोग को सेलेक्ट करना पड़ेगा। तो अभी मैंने यहाँ पे ये करके कॉलम को पहला सेलेक्ट कर दिया है और जो डिटेल्स हम लोग कंपेयर करेंगे वो जो है सिटी, मतलब हम लोग को राइट साइड के हिसाब से जाना पड़ेगा। जैसे ही जाएंगे यहाँ पे मेरे को सिटी का जो ऑप्शन को वहाँ पे लेके आना पड़ेगा। तो ये सिटी जो है तीसरा कॉलम में है, सो तीसरा कॉलम दो, आ, सेकेंड कॉलम में एज है, तो वहाँ पे ऑलरेडी एज है, तो यहाँ पे सिटी का जो कॉलम को हम लोग को वहाँ पे लेके आना पड़ेगा। तो मैंने क्या कर दिया, ये जो तीन कॉलम मतलब थ्री सी, पहला कॉलम में ये है और थर्ड कॉलम में सिटी है, तो इसी डिटेल्स को वहाँ पे लेके जाना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे कमा थ्री करके डाल के कमा जीरो करके डाल के उस ब्रैकेट को क्लोज कर दिया। जैसे क्लोज करके एंटर करेंगे इमीडिएटली वहाँ पे सिटी आ गया है, मतलब यहाँ पे जो ये का जो नाम है वहाँ पे VlooKUp ने उसको कंपेयर किया और कंपेयर करके जो उसके हिसाब से ये के हिसाब से जो सिटी वो है वो सिटी यहाँ पे आ गया है। तो ये बहुत ही सिंपल तरीका है। आप अगर बड़ा बड़ा शीट में अगर काम कर रहे हैं तो ये VlooKUp आपको बहुत ही काम का फॉर्मूला है। अभी हम लोग को एक एक सेल के लिए एक एक फार्मूला लगाना नहीं है। जैसे आपने एक बार फार्मूला लगा दिया, उसको क्लिक करके आप यहाँ पे रख के ड्रैग करेंगे तो इमीडिएटली बाकी डिटेल्स भी यहाँ पे आ जाएगा आपको। तो अभी देखेंगे ये जो डिटेल्स दूसरा शीट में था उसको VlooKUp ने उसका फार्मूला का और उसका दिमाग लगा के उस डिटेल्स को यहाँ पे लेके आ गया है। तो ये फार्मूला यूज़ करके इस डिटेल्स को हम लोग को लेके आने में कम से कम 30 सेकंड्स के अंदर ही हम लोग ने लगा के लेके आ गया है। तो यही है VlooKUp का फ़ायदा। तो इस वीडियो में आपको VlooKUp के बारे में बहुत कुछ समझ में आ गया होगा और इस फार्मूला का यूज़ करके आप अपना शीट्स में इस फार्मूला को ट्राई करिए और दूसरा शीट में जो डिटेल्स है उसको अपना शीट में लेके आने के लिए ये फार्मूला को आप यूज़ कर सकते हैं।
अगर ये वीडियो आपको पसंद है तो लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और बिना भूले सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि अपना वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगा।